नमस्कार दोस्तों, Nature India Study में आपका स्वागत है। दोस्तों, मछलियां पकड़ने का शौक तो हर किसी को होता है, लेकिन मछलियों का शिकार करने का सही तरीका सभी को नहीं पता होता और बहुत से लोग तो पूरे के पूरे दिन मछलियों के शिकार के लिए तालाब के किनारे ही बैठे रहते हैं, फिर भी ज़्यादा मछलियां नहीं पकड़ पाते और कुछ के हाथ तो एक भी मछली नहीं लगती। और ऐसा होता है केवल और केवल सही चारा और चराई ना पता होने के कारण। तो दोस्तों, इसी को देखते हुए एक बार फिर मैं लेकर आ गया हूँ चराई वाले क्रम में एक नया वीडियो। इस वीडियो में मैं आपको एक अलग ही चराई बनाने के बारे में बताऊंगा और अगर आप वीडियो में बताए गए चराई का इस्तेमाल सही से करते हैं तो आप कम समय में ज़्यादा मछलियों का शिकार आसानी से कर सकेंगे और वो भी बड़ी बड़ी साइज की। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी किए हुए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, चराई को बनाने के लिए हमें सबसे पहले लेना होगा गेहूं की भूसी, और अगर आप चाहें तो इसकी जगह पर राइस ब्रान का यूज कर सकते हैं, लेकिन जहां तक मुझे पता है कि राइस ब्रान हर जगह पर आसानी से नहीं मिल पाता है, इसलिए मैं इस चराई में गेहूं की भूसी का यूज कर रहा हूं। और अगर बात करें मात्रा की, तो इसकी कोई निश्चित मात्रा नहीं है, आप अपने आवश्यकता अनुसार इसकी मात्रा घटा बढ़ा सकते हैं। इसे लेने के बाद हमें लेना होगा बारीक किया हुआ मस्टर्ड केक, यानी कि सरसों की खली। और अगर आप सोच रहे हैं कि ये सरसों की खली क्या होती है, तो बता दूं कि सरसों से तेल निकालने के बाद जो बचता है उसी को खली कहते हैं, और जहां तेल निकालने का काम होता है वहां आसानी से मिल जाता है। इसकी भी मात्रा हमें गेहूं के भूसी के बराबर ही रखनी है। यहाँ एक बात का ध्यान जरूर रखें कि खली को बारीक करके ही मिलाएं। वीडियो में जो खली आप देख रहे हैं उसे मैंने पहले से ही बारीक कर लिया था, जिससे कि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो। वैसे इससे पहले मैंने कई वीडियोज़ में खली को बारीक करके भी दिखाया है। अगर उन वीडियोज़ को आप देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहां से आप उन वीडियोज़ को देख सकते हैं। दोस्तों, गेहूं की भूसी और खली ले लेने के बाद हमें इसके बाद लेना होगा अजवाइन। और अगर आप अजवाइन के बारे में भी नहीं जानते हैं तो इसे देख सकते हैं, कुछ इस तरह का होता है अजवाइन। और इसकी मात्रा की बात करें तो इसकी मात्रा हमें खली और गेहूं की भूसी के अनुसार ही ऐड करनी है। दोस्तों, मैं जितनी चराई बना रहा हूं इसमें मैं लगभग एक चुटकी इसे डालूंगा। इसी तरह से आप भी अपने अनुसार, यानी कि चराई में जितने की अजवाइन की ज़रूरत हो, एक चुटकी या दो चुटकी, उतनी मात्रा इसमें ऐड कर दें। एक बात और, इसे डालने से पहले इसे थोड़ा सा क्रश ज़रूर कर दें, जिस तरह वीडियो में करके दिखाया जा रहा है। इसके बाद इसे भी इसमें डाल दें और फिर सूखे पर ही इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लें।
जिससे हमें बाद में चराई बनाने में थोड़ा आसानी रहे। इसके बाद इसे मिक्स कर लेने के बाद इसमें हमें थोड़ा थोड़ा पानी डालना है और मिलाते रहना है। इसमें हमें ज़्यादा पानी एक बार में ही नहीं डालना है, नहीं तो हमारी चराई गीली हो सकती है। इसलिए हमें इसमें थोड़ा थोड़ा ही पानी डालना है और मिलाते रहना है। इसमें हमें उतना पानी ऐड करना है जिससे कि यह नम हो जाए और नीचे तली में आसानी से चली जाए। दोस्तों इसी के साथ जब तक मैं चराई बना रहा हूँ तब तक मैं इसे यूज करने के बारे में भी बता देता हूँ कि इसका इस्तेमाल हमें कैसे और कब करना है। तो दोस्तों इसका इस्तेमाल हमें उस स्थान पर करना होता है जहां आप बेट डालना चाहते हैं। उस स्थान पर आपको इसे बेट डालने के पंद्रह से बीस मिनट पहले ही फेंकना होगा, जिससे कि मछलियां उस जगह पर आकर इकट्ठी हो जाएं और आप उनका शिकार आसानी से कर पाएँ। और इस तरह आप थोड़े ही समय में ज़्यादा से ज़्यादा मछलियां पकड़ लेंगे। तो दोस्तों कुछ इस तरह से हमें चराई का इस्तेमाल करना होता है। इसके साथ ही दोस्तों जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं कि मेरी चराई ऑलमोस्ट बनकर तैयार हो गई है और वीडियो में तो आप इसे देख ही रहे हैं। बिल्कुल इसी तरह से आपको भी चराई बनानी है और इस्तेमाल करना है, जिस तरह से मैंने पीछे वीडियो में बताया। तो दोस्तों कुछ इस तरह से हमें चराई इस्तेमाल करना होता है। तो दोस्तों मैंने आपको चराई भी बनाकर दिखा दिया और चराई के इस्तेमाल करने के तरीके के बारे में भी बता दिया। उम्मीद करता हूं कि चराई से रिलेटेड कोई और सवाल शेष नहीं रहा है। अगर ऐसा है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक कर दें, और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, जिससे कि आगे आने वाला नया वीडियोज़ आप तक सबसे पहले पहुंचे। इसी के साथ इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।